जिस मौशरे में इंसानों की कोई कीमत नहीं होती वहां भूक तहवीद के आदाब भुला देती है यहां हवच के पुजारी स्याह रातों में सफेज जिस्मों का जीवन स्याह करते है यहां पे नाचते पैरों की ठाब बिक्ती है यहां पे जागती आँखों के खाब बिक्ते है यहाँ पे फूल से होंटों की त्यास बिक्ती है यहाँ पे जिसम है बिक्ते शबाब बिक्ते आली वपार भूब दो वक्त की रोटी के एवर बिंते हवा को इबन आदम की हवस का निशाना बनने पर मजबूर कर देती है लेकिन कहीं कोई कयामत नहीं उतरती चौदा साला बीरा की असमत लुटाने के बाद जान से भी हाथ दो बैचती है लेकिन कहीं कोई कयामत नहीं उतरती ठरकी जल्टी रेट पर नंगे पहुंच चलने वाली कौम का सदर इस्लामाबाद की सड़कों पर मर्सिदीन में सफ़र करता है लेकिन कहीं कोई कयामत नहीं उतरती बलोटिस्टान की खुशक साली पर एर कंडिशन कमरों में मिनरल वाटर पी पी कर वार किया जाता है लेकिन कहीं कोई कयामत नहीं उतरती ये शाहराहे इसी वास्ते बनी थी क्या के इन पर देश की जन्ता सिसक कर मरे जमीने क्या इसी कारण अनाच उगला था कि नसले आदमों हवा बिलक बिलक कर मरे मिले इसलिए रेशम के ढेर बुनती है कि दुख्तराने वटन तार को तरसे क्यमन को इसी लिए माली में खूं से सीन्टा था कि उसकी अपनी निगाहे बहार को तरसे आलिवकार ये है इसलामी जमूरिया पाकिस्तान जहां हर कोई अपनी धुन में मगन है सर खुजाने की फुर्सत नहीं दाएं बाएं की फिकर नहीं हर शक्त भूका है कोई इक्तदार का तालिव है तो कोई शौरत का भूका कोई दौलत का परिस्तार है तो कोई पेट का भूका कोई भंके एक प्याले की एवज़ अपना सब कुछ हिचावर करने पर आमादा तो कोई ताकत का भूका कहतुर रजाल बषटा चला जा रहा है तहजीब और तमदन के पेमाने टूट फूट का शिकार होकर वक्त की नाकदी का गिला कर रहे हैं हम जवाज की आखरी हदों के भी आखर पर पहुंच चुके हैं इंसाफ मुहिया करने वाने दारे सिसक सिसक कर डम तोड रहे हैं हर तरफ से एक ही पुकार सुनाई देती है धूख तहजीब के आदाब भुला देती है अलिवकार सुनिये सुनिये अगर आप सुन सकते हैं कि जब बुड़े प्रोफेसर को छे मार पर पेंशन ना मिली तो अपनी कंट पटी पर सिस्टॉल रख़र बोला था मेरा पाकिस्तान है ये तेरा पाकिस्तान है सुनिये अगर आप सुन सकते हैं जब तफ्नीम सो लंगी भूके कुतों का नहाला इतर बनी तो बोली पड़े हैं गुंग कटेहरे अदालते चुप हैं सुनी अगर आप सुन सकते हैं जब मजदूर शाम को खाली हाथ घर लोटा तो अपने बच्चों से नजरे चुराते हुए बोला हैं सल्ख बहुत बंदा मजदूर के आउकाद सुनी अगर आप सुन सकते हैं कि वजीर आदम की खुली कचेहरी में खुद्कोजी करने माना शक्त बोला था मैं भी पाकिस्तान हूँ तू भी पाकिस्तान है सुनिये अगर आप सुन सकते हैं जब जागिरदार के रस्तागीर गरीब हारी की बेटी को उठा कर लेके गए थे तो वो बोला था आवाज दो इंसाफ को इंसाफ कहा है अगर आप सुन सकते हैं कि डमा डॉला के बेग Chron 확실히 चिला चिला कर कह रहे हैं नवीजोः इंसान को की इंसान मर गया सुनिए अगर आप सुन सकते हैं डॉक्टर आप्या सिद्धी की आज भी तरापा सवाल है विमेदार कौन सुनिये अगर आप सुन सकते हैं लाल मस्चिट के शोधात कह रहे हैं पाक फॉई तू जिन्दाबाद और सुनिये अगर आप सुन सकते हैं जब बेरोगार बाप ने अपनी तीन जवान बेटियों को मौत के घाट उतारा था तो बोला था अजब रसम है चारा करों की महसिल में लगाकर जफ़म नमक से मसाज करते हैं गरीबे शहर पर अपता है एक नवाले को अमीरे शहर के तुत्ते भी राज करते हैं आरीवकार भूक तहवीब के आदाब भुला देती हैं गर्बत से मजबूर लोग अपने बच्चे भून कर खा जाते हैं अपने गुर्बे और आंखे वेट आते हैं अपनी आच आच साला बच्चियां दल्लालों के हवाले कर देते हैं अपने खांदान के साथ आग में कू कूंग बच्चों के गले काट देते हैं आरीवकार सदारत विजारत और इमारत के भूके तहजीबी अकदार को पामाल कर देते हैं कभी तो चंद खोटे सिक्कों के वस्कौं की बेटियों को बेड़ डाते हैं तो कभी मताजिस का तकदुत पामाल करते हुए ने लहू को पूला हूं किया देख रहा है आरीवकार इससे पहले इससे पहले के भू किस मुल्कों खा जाए इससे पहले के लह्चे बे आवाज वो जाएंस तुर्व, संगीत, सब पेसाओ हो जाएं, इसकी बेटी जागिर्दार की हवत का निशाना बनी और खुदारा उन मासूम बच्चों के सर पर दफ्ते शवकत रखिये जिनका बाफ पुलीस मुकाबले में मारा गया एर अशार के साथ ही मौदू बेरे बहुत समेटी हूँ सित्म जरीषिये वस्त में कलियों की नझाकत को दिलों की मुहपत को इस तरहां से मच्चला है इस तरहां से कुजला है कि जिन्दगी अधियत है और स्ताथ की भी कीमट है किसका हाथ है जो खून से रगा नहीं किसका गरिवा है जो गिर्फ में बचा नहीं सदाए मौत आती है शहर भर की गल्यों से खून की बू आती है फूलों और कल्यों से